Capital Smart City Overseas Prime 1, Sector G, इसमें सब्सक्ड डिवल्पमेंट की सूरतेहाल किया है As of 3rd of June 2023, आज की स्टुडियो में Sector G की डिवल्पमेंट के वाले से एक्स्प्लेन करूंगा कि Sector G में किस साइस के प्लॉट है, Sector G की लूकेशन के है और Sector K भी आता है, इसके लावा अगर आप देखते हैं कि कनाल के दसमनला के प्लॉट्स आप वाई करते हैं इस्ट प्राइम मन में, तो सबसे पेटर ऑप्शन जो बनता है, वावका बनता है Sector G, उसकी वज़ा यह है, कि Sector G में तमाम के तमाम प्लॉट्स है, उनके सामने जो रोड है, वो 50 फीट है तो यह एक बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हर प्लॉट के सामने 50 फीट की रोड है, यह फिजिकली अगर आप साइट विजिट करते हैं तो 50 फीट की रोड आपको प्रॉपरली फील होती है, 40 फीट की रोड और 50 फीट की रोड में डिफरेंस बहुत मैसिव है, आपको साइट पर विजिट के दुरान यह फील होता है, कि अर मेरे घर के सामने रोड बहुत ओपन है तो जैसे भी न्यू डील आई है, 30 पर आप प्लॉट पॉसेशन वाला बुक कर सकते हैं, तो आपको पास अगर सेलेक्शन का मौका मिले, परस्नली मुझे सेलेक्शन का मौका मिले तो मैं G-Block को प्रेफर करता हूँ, और G-Block जो है, वो इसलिए भी प्रेफर करता हूँ, एक तो इंटरचेंज से डिस्टेंस तकरीबन तमाम जो दस मरला के प्लॉट्सन का एकोली बनता है, मासवाई सेंट्रल के, लेकिन सेंट्रल का मैं प्रेफर नहीं करता है, द्यून टू लेकिन G-Block जो ओवर्सी प्राइम बन का है, वो सब जहता प्रेफरिसली होता है, कि इंटरचेंज से डिस्टेंस तकरीबन 3-3 किलोमेटर का है, तो बड़ा डिस्टेंस नहीं बनता ज्यादा, दूसरी बात कि गॉल्फ कोर्स से बिलकुल अडिजस्टेंट है, तीसरी बात कि ब्लॉक के अंदर 50 फीट की रोड है, और चोती बात कि गेट नमबर 2 जो है, जो स के, सेक्टर G के इलावा भी, सेक्टर C में भी देखें, तो बागे वाथ करें, प्लॉट की प्लॉट की outcomes, प्लॉट की mark प्रैस्स की और साइजिस की, तो प्राइम 1 में जो प्लॉट्स लाँच हो धे, अब पे जुछ इस रिसेंट डीज में लाँच हुए चोईट है, तो Sector G में आपको जो plot मिलता है 70,000,000 रुपे में आप उस पे आज plot buy करें 30% payment पे let's say 22,000,000 जो भी price बनती है उसकी उस price पे 30% payment देने के बाद आप उस पे day 1 से construction स्टार्ट कर सकते हैं तो आपको इस सबसे बड़ा advantage पाकिस्तान में अगर real estate buy कर रहे हैं और पाकिस्तान में real estate buy करन तो मेरे खाल है यह बहुत ही positive बात है sector G अवराल जो members buy करना चाहते हैं specifically capital smart frequent interest लेते हैं तो उनके पास एक advantage है कि वो यहां पे plot book कर सेते हैं with direct possession and with direct selection of plot कि आपको plot की selection मिलती है जो available slots है जो available है reserve inventory में से उन में से आपको plot select करने का मौका मिलता है जहां तक बात है कि sector G की neighborhood की तो sector G की neighborhood में तमाम facilities available है यानि कि यहां पे अगर आपको linear park देखना हो तो वह भी मिलता है आपको वैसे parks मिलते है main road मिलता है commercial market मिलती है और बाकी जो amenities बनती है जैसे यहां पर आपके side पर आपके साथ जब आप घर बनाएं तो आप जंगल में घर बनाकर ना रह रहे हों अकेले फ्लोर पर काम हो रहा है तो फ्यूचर में जब साइर से बाता साइटी छे मास साल के अंदर जब उन विलास को cash पर सेल करेगी और members को handover करेगी तो उसे rent out करेंगे तो sector G में जो physically अब आदी मूव करती है जब इस एक rent पर आएं लोग तो वह जल्दी मूव करेंगे as compared to any other sector और वीडियो के स्टार्ट मैं इस सेकंड टाइं य थार टाइम बात कर रहा हूं कि 50 feet का road matter करता है अगर आप विजिट करें साइट पे आप 40 feet के road को विजिट करें आप सेक्टर C overseas 40 feet road आपको different feel रहता है और 50 feet road आपको घर के सामने बड़ी open street मिलती है तो future में जाके living point of view से यह चीज मैटर करती है और golf course से walking distance वह भी matter करता है और तमाम amenities जो है आपकी neighborhood में है so before going into the details सबसे पहले देखते हैं Google Earth location पे कि sector G की location क्या है sector G में किस size के plot है sector G में जो 50 feet road को इतना highlight कर रहा हूँ उसकी आपको मैं example map पे code करता हूँ ताक आपको understanding हो जाए कि actual वहाँ पे scenario क्या है Capital Smart City Overseas Prime 1 का master plan देखते हैं master plan में जो आज की वीडियो specifically इस ब्लॉक के हवाले से है sector G के हवाले से sector G के वीडियो का start है बात की थी कि सबसब आपको core amenities जो मिलती है आपको यहाँ पे already construction होई वी नजर आती है जो के one canal गहर बन रहे हैं दूसरी बात कि जो major commercial होगा जैसे बड़े साइसी commercial होगा दो कनाल चार कनाल वो आपको nearby walking distance मिलते हैं जो रोड के left side पे हैं और यहाँ पे एक मरकजी मजूद है sector M के नाम से इसके साथ gate के बिलकुल साथ जो चक्री रोड पे सबसे main gate होगा उसके साथ है और आपको यहाँ प पार्क ब्लॉक के अंदर मिलता है एक पार यहाँ गेट के साथ है एक यहाँ पे linear पार्क है और यहाँ पे left side पे linear पार्क है और यहाँ पे आपको तोड़ी बन चार पार्क मिलते हैं थोड़े से plots के लिए hardly यहाँ पे दोड़ाइस ब्लॉट होंगे उनके लिए amenities देखें त आपको बहुत feasibility अच्छी मिलती है और मैं बार बार हाइट लाइट कर था वीडियो में 50 feet की road को अब आप एक्स्पिलिन करता हूं 50 feet की road का difference कैसे पड़ता है अब जो 40 feet की road है 40 feet की road में आपको 11 foot 11 foot दोनों walls के सामने distance होता है आपको space मिलती है और 18 feet की carpeted lane मिलती है याँ आपको सामने 50 feet का road हो तो definitely जितनी घर की width होती है तो आप वहाँ पे घर की width के सामने 3 गाड़िया तो easily park कर सकते हैं आपको जहां से main road जो road होगी street होगी उसकी traffic भी disturb नहीं होती क्योंकि enough space है 18 feet और 30 feet की carpeting में फर्क ही है कि आप linear parking भी करें याई parallel parking भी करें तो आपको दोनों side पे road के आप गाड़ी की space निकालें तो फिर भी 18 feet बीच में गुजरने की जगा बन जाती है जो बाकी normal blocks में वैसे आपको 18 feet की carpet road offer की जाती है जिसमें example आप overseas east की ले लें मैं overseas east भी दिखाता है आपको overseas east में for example ये आप overseas east में आते हैं overseas east के अंदर ये आपको road ये 40 feet की road है ये difference feel कर लें और इधर prime में आजें ये 50 feet की road है तो आपको physically side पर जाके properly जो difference feel होना होता है एक road का वो feel होता है तो ये इसके अच्छी बात है prime के sector जी की अब बात करते हैं इसके 4 sides की 4 sides पर क्या बनता है उसके वीडियो में बाके जाके बाके टेल्स हैं वागे स्टून करता हूं नौर्स साइट पर इसका sector E बनता है जहां पर commercial market भी है और यहां पर जो red box नदा आ रहा है ये school और मस्जिद के plots हैं उसके साथ यहां पर east side पर यहां पर चक्री road होगा अगर हम बात करें इसकी south side पर या आफे रहे हैं और cannoträ रहुआरकर के सामने आपको 50 फीट की road मिलती हैं आपछरकर पसकर सामने आपको 55 की street मिलती है जो के बहुत ही positive बात है अगेन बैक टो रेल टेम फोटेज, दुबारा अपने स्क्रीन पे वही सेक्टर जी की फोटेज देख सकते हैं, जो एक्छल साइट फोटेज है, 3rd of June 2023 की, और इसमें आपको जितनी अमेनिटीज में एक्स्पेंड की हैं, वो भी मिलती है, अब बात करते हैं थोट से लेंड् नमबर टू, सेक्टर जी से आप वाक करके जाएं तो आप गॉल्फ कोर्स तक जा सकते हैं, यनि गॉल्फ कोर्स जोता है, वो किसी भी सुसाइटी का, इन फैक्ट गॉल्फ कोर्स के नाम पर पूरी-पूरी सुसाइटी बन जाती हैं, गॉल्फ कोर्स है वहां पर, जैसे 18 इसलामबाद एक्जेंपल ले लें, the most expensive society in इसलामबाद right now, just because 18 whole PGA standard golf course है, जिसके surrounding में कुछ विलाज और कुछ अपार्टमेंट वगरा सेल के जा रहे हैं, यहां पे गॉल्फ कोर्स जो अब सेंटर पॉइंट है, जहां से पूरे के पूरे डिस्टिक जो हैं, वो फाइदा इसलामबाद एक्सेस का मतलब है, कि मेंबर्स के पास society की तरफ से को extra charges पे करके आप गॉल्फ कोर्स की मेंबर्शिप ने लेनी, yes there is a possibility कि आप गॉल्फ कोर्स के लिए मेंबर्शिप लेनी पड़े हैं, लेकिन जो गॉल्फ कोर्स का community center है, जो गॉल्फ कोर्स का restaurant area होगा, ज आपको चक्री रोड से access मिलती है, और उसके साथ साथ आपको motorway से भी तरकीबन 3 सवा 3 किलोमेटर पे access मिलती है, तो वो भी एक बहुत positive बात है, कि आपको interchange से, 2 मिनिट्स की drive पे आप इंटरचेंसे हैं, और आपको दोनों side पे, यानि कि आप सामने ली side पे देखें, north side पे कि घर एक सकून की जगह होती है, तो सकून फिर आपको ऐसी जगह भी फील होता है, जहां पे आपको इस तरह का landscape मिलता हो, आपको golf course का walking distance हो, 200 plot के लिए, दो 200 plot के लिए आपको बास चार पार्क हो, और इसके साथ साथ आपको हर एक community जो है, वो walking distance पे वेलेबल हो, जैसे कि म दार सी बात है, जिन members के पास यहां पे already, sector G में plot की availability बहुत कम है, तो यह मैं को sell करने के लिए बात ने कर रहा है, यह उन लोगों के लिए बात कर रहा हूं, जिनके पास already यहां पे properties आ चुकी है, क्योंकि इसकी 95% inventory जो है, 98% inventory, वो members के नाम पे आण, well viewers, this was it from today, अगर आपक अगर आपको यह वीडियो अची लगे है, तो प्लीज डू लाइक, कॉमेंट एंड शेर और चैनल को सब्स्राइब करना मत भूलें, रिजवान चीमा को दीज़े जाज़त, अगली वीडियो तक के लिए, खुदा हाफिस तक के लिएएए लिएो